तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बात करेंगे अगर आप आठ कैमरे घर में लगाना चाहते हैं जैसी हमारे लग रहे हैं पांच कैमरे तो इसको आठ कैमरे कभी भी बदल सकते हैं तो इसका टोटल सेटप खर्चा आपका कितना आएगा तो फ्रेंड्स हम बात करेंगे हिक वीजन के 2 मेगा पिक्जल कैमरों के बारे में तो फ्रेंड इसमें भी आपको कई परकार के मतब मोडल मिल जाते हैं कि आपका DVR कैसा है आप कौन से ब्रैंड का पावर SMPS लेते हैं CCC TV कैमरा पावर सप्लाई लेते हैं तो हमने जो है यह आउटो बॉक्स निकाल रखा यह देखिए चार चैनल वाला हमारा यह DVR है जिसमें चार कैमरे स्पोर्ट होते हैं और उपर जो है यह हमारा पावर सप्लाई है फोर्दा कैमरा फ्रेंड जब भी आप कैमरे लगवाएं तो आप हमेशा DVR जो है कम से कम आठ चैनल वाला लें क्योंकि होता कहा कि कई बार आपका मन करता है कि तीन-चार कैमरे और एड हो जाएं तो चार कैमरों में जो है फ्रेंड्स चार कैमरों वाला DVR में आप मैक्सिमम चार कैमरे ही लगा सकते हैं अगर यह आप 8 camera वाला लगवा लेंगे तो खर्चा सिरफ 1000 फाल्तू लगता है और यही गलती जो हमसे भी हो गया और हमें पूरा DVR बदलवाना पड़ा तो 4 वाला हमारा यह spare हो गया तो चलिए friends अब हम बात करते कि total cost कितनी आएगी 8 camera लगवाने के लिए हमने पूरा एक total ज HD camera है वह आपको 1500 रुपय का आएगा bullet और वेदर प्रूफ जो है outdoor camera है अगर आप indoor लोगे तो वह 100 रुपय सस्ता आता है तो 8 camera का जो खर्चा है वह आपका 12,000 रुपय के आसपास आएगा DVR HD Turbo जो है 8 channel DVR जो है 500 रुपय का है यह अच्छी brand का है अच्छी quality का है इसमें जो ह होता है तेज होता है तो वह इसलिए जो है इसका प्राइज जो है थोड़ा साथ सो आठ सो रुपय ज्यादा है सस्ते वाला भी आता है तो हमने इसका प्राइज जो है 5,200 रुपय लगाया है पावर SMPS 8 channel वाला जो है 750 रुपय के आसपास है नॉर्मल कंडिशन में हार्डिक्स जो है आठ कैमरे की जो रिकोर्डिंग है बैक अप जो है वो अगर आप एक टीवी लगाओगे तो आपकी रिकोर्डिंग जो है सिरफ एक हफते में ही भर जाएगी 5 GB के तो आप हार्डिक्स में लगा ही नहीं सकते तो आपको मिनिमम हार्डिक्स जो है आठ कैम यह वायर है कैमरों और DVR CCTV में जाती है इसका जो प्राइज जो है 10 रुपए पर मिटर पड़ता है इसका टोटल कोश्ट जो है हमने 1000 रुपए लगाया है एक DVR बोक्स होता है यह DVR को लोग करने के लिए होता है तो उसका जो प्राइज जो है फ्रेंड्स नॉर्मल कंडिशन में 1200 से लेकर 1500 रुपए तक पड़ता है तो टोटल आप 1500 रुपए लगा सकते हैं लेबर पर कैमरे इस कैमरों की फिटिंग के लिए जैसी आप यह देख रहे हैं यह कैमरा यह लगाना पड़ता है तो इसका कोश्ट जो है डिपैंड करता है वो कितना लेता है तो नॉर्मल आप एक्स्टेंशन वोक्स होगा आपका तो वो जो है आपका 500 रुपए के आसपास पड़ता है तो हमने 100 रुपए लगाया है तो इसका हम नेट करेंगे तो यह देखिए 12,000, DVR के 5,200, Power SMPS के 7,500, Hardisk के 5,000, Landwire के 1,000 रुपए, DVR के 1500 रुपए, DVR लोकर आप कह सकते हैं लेबर आट केमरे की 2,000 रुपए है, एक्स्टेंशन बॉक्स का जो है, एक हजार रुपए, सो रुपए है, टोटल जो है आपका जो नेट कोश्ट पड़ेगी वो है 27,500 के आसपास है, तो कई लोग कहते हैं कि हमारा मोनीटर का कोश्ट क्या आएगा, मोनीटर नहीं डाला है तो टोटल खर्चा जो है 33,000 रुपए के आसपास आएगा ही आएगा, यनकी 31,000 से लेकर 33,000 रुपए के आसपास 8 केमरे का खर्चा आएगा, अगर आप सस्ता केमरा भी आगया है जिसमें लाइटे कम होती है, IR सेंसर कम होता है, वो अंधेरे में फिर अच्छी क्लियर व बचा सकते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा रोध होकर भी कट कोस्ट करके भी आपको सिरफ 29,000 मिनमम प्राइज है, इससे नीचे कैमरा लगाने का खर्चा जा ही नहीं सकता, डिपेंड करता है आपका शहर कैसा है, अगर आप बड़े बड़े शहरों में रहते हैं, दिल 500 का आ रहा है, पावर SMPS आजकल जो है, 850 रुपया के आसपास आ रही है, कैमरे का प्राइज जो है, अगर आप यह देख रहे हैं, इसका प्राइज 500 रुपया बड़ा हुआ है, 1650 का आ रहा है, बाकी आलमोट सभी का प्राइज सेम है, हार्डिस के रेड भी जो है, करोना वारिस के कारण 500 रुपया बड़ा हुआ है, तो अगर आप करोना वारिस के टाइम लगवाओगे, तो एक दो हजार आप एक्स्टा और जोड सकते हैं, तो फ्रेंट्स यह था पूरा खर्चा, इसमें हमने सिरफ 8 कैमरों के बारे में ही बात किया, तो हमने पुरानी वीडि लगवाएं, तो 8 कैमरों वाला ही लगवाएं, क्योंकि C में आपकी बचा था, क्योंकि बाद में आप कैमरे को एड़ कर सकते हैं, तो इस वीडियो को आप जरूर लाइक कीजिए, धन्यवाद।